आज की वीडियो में हम टुबैको मुझे एक वाइरस को देखने वाले हैं यानि की सॉर्ट में कहें तो टीमबी को देखने वाले हैं इस सम्बंधित या इस चैप्टर से सम्बंधित जितने भी डिजीज के और भी टॉपिक हैं उनके उपर वीडियो बन चुकी है आप टे लिस्ट में जाके देख सकते हैं बाकी ये टॉपिक चेंज होने के बाद BSC फर्स्ट येर में भी हो गई है और थर्ड येर में तो ये पहले से भी थी तो अगर आपके सलेबस में ये टॉपिक है तो आप किसी भी क्लास में पढ़ते हों आप इसे देख सकते हैं अब आई अब बात करते हैं TMV की यानि की टोबैको मोजैक वाइरस की देखे तो जिस तरीके से हमने सब को पढ़ा है वैसे ही एकदम लाइन बाइन सब चीज को क्लियर करते जाएंगे सबसे पहले बात करते हैं नेम आफ डिजीज की हमें पता है टोबैको मोजैक डिजीज तीसरी बात होस्ट प्लांट क्या है होस्ट प्लांट आपको पता ही है जो तंबाकू होता है तंबाकू का ही पौधा होता है और उस पौधे का साइंटिफिक नेम होता है निकोटीना तबैकम नाम होता है तंबाकू के पौधो का साइंटिफिक नेम होता है तो ये हो गया उसका host plant और उस plant के कौन से part को infected करता है तो simple सी बात है जो plant की पतियां होती है जो leaps होता है उनी के उपर ये अपना असर दिखाता है या कह सकते हैं अपना कारे कम सुरू करता है तो ये हो गई हमारी काम भर की जानकारी अब बात आएगी कि ये होता तो वाइरस की वज़ा से है ठीक है वाइरस अब वाइरस क्या होता है इस चीज के बारे में हमने पूरी डिटेल वीडियो बनाई है ये रही उसका आप देख सकते हैं पेलिश्ट में जाके आप वहाँ से भी देख सकते हैं कोशिस करूँगा कि डिस्क्रिप्सन में लिंक डाल दू भूलू ना ठीक है आगे सुनिए तो वाइरस को आप क्या कह सकते हैं हमने पिछली वीडियो में बताया है यहाँ पे भी हम हलका समझा दे रहे हैं वाइरस आपका एक अल्ट्रा माइक्रोस्कोपी न्यूक्लियो प्रोटीन का पार्टिकल होता है ठीक है और्गैनिजम नहीं कहेंगे रीजन यह है कि कभी मरा रहता है और कभ जिंदा रहता है पते नहीं चलता है बात यह है कि वाइरस को ना तो लिविंग ठिंक्स में गिना जाता है और ना ही non living things में गीना जाता है इसी वज़े से organism न कहते हुए हम ये कह रहे हैं कि nuclear protein से बना एक particle होता है कौन जाए organism कहके फसने क्योंकि कभी ये organism रहता है और कभ मरा हुआ रहता है पता नहीं चलता है भगवान जाने का ही है तो इसी लिए इसे connective link माना जाता है non living things और living things के बीच का यानि कि मतलब जीवित चीज और non living things के बीच का connective link माना जाता है हिंदी में क्या कहते है non living things को पता नहीं अभी याद नहीं आ रहा है मतलब सजीव और निर्जीव हाँ ये वर्ट सही है सजी और निर्जीव के बीच का connective link माना जाता है ठीक तो ये बाते आप clear रखिएगा ultra microscopic कहने का reason ये है कि बहुत ज़ादे ही ये सूचम होते है microscopic नहीं है ultra microscopic है normal microscope की साहईता से तो इसको हम देखी नहीं सकते है इसको देखने के लिए electron microscope की जवद पढ़ती है उसके माध्यम से इसको हम अच्छे से देख पाते हैं इसी वज़ा से microscopic नहीं ultra microscopic होता है ये चीज़े भी आप clear रखिएगा इसे सबसे पहले किस ने खोजा था तो इसे 1892 में रूसी एक वग्यानिक थी जिनका नाम था Dimitri Ivanovski उन्होंने 1892 में सबसे पहले इसे discover किया था और जब मैं मेरे time में भी था यानि कि एक से डेड़ साल पहले तो मुझे भी यही पढ़ाया जाता था कि यह पहला खोजा जाने वाला वाइरस है जो यही यह वाइरस है जो सबसे पहले खोजा गया वाइरस है यानि कि सबसे पहले जिस वाइरस को खोजा गया था वो आपका tobacco मुझे एक वाइरस ही है अब इस चीज को सुनने के बाद हम जब पढ़ रहा था उस time पे भी हमारे मन में खट यह बतलब एक बात खटकी थी कि ऐसा कैसे हो सकता है टोबैको मुझे एक वाइरस ही पहला वाइरस है जिससे सबसे पहले खोजा गया वो भी 1892 में अगर ऐसा है तो यह बताइए कि जो 1716 में एड़वर्ड जेनर ने चेचक डिजीज के बारे में बताया था और बताया कि यह डिजीज वाइरस की वज़से होती है तो फिर वो क्या था जब अगर हम इससे पहले 1892 से पहले हम वाइरस के बारे में कुछ जानते ही नहीं थे वो सबसे पहला वाइरस है जिससे खोजा गया था तो वो 1716 में एड़वर्ड जेनर ने चेचक डिजीज को खोजा और बात ने बताया कि यह वाइरस की ही वज़से होता है यह क्या है अरी जे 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 क्या कर रहे हो माली कि सब बच्चों को नहीं पता है इसको छोड़ की भागो काहीं लिए भी फ़ल जाओगे तुम भी जब आप नहीं दिपाओगी तो काहुगा रहने तो रहने तो छोड़ तो छोड़ तो आगे बढ़ जाओ आगे बढ़ के बताओ आगे इस चीज को हमने पूछा भी लेकिन उन्होंने कुछ खास बताया नहीं तो आपके भी उपर है आपको जो लगे आप देख लिजेगा हमने इसके पर जब गहरा रिसर्च किया तो हमें जहां तक समझ में आया वो ये समझ में आया कि आप ये जरूर कह सकते हैं कि प्लांट में खोजा जाने वाला सबसे पहला वाइरस आपका TMV है लेकिन वर्ड करेक्ट करना पड़ेगा वर्ड ये करेक्ट करना पड़ेगा कि प्लांट में खोजा जाने वाला सबसे पहला वाइरस आपका TMV यानि कि टोबैको मुझे एक वाइरस है लेकिन अगर बात की जाए वाइरस की तो वाइरस तो भाइया पहले भी खोजा जा चुका है एडवर्ड जेनर ने 1716 में चेचक के बारे में बता दिया तो वो जब बताया कि ये वायरस की वज़ा से होता है तो वहां पे भी तुसको खोजा तो जाई चुका है तो ये चीज कह सकते हैं लेकिन ये मेरा अपना मानसिक्ता कहती है बाकि जो हो मुझे जो लगता है मेरे research के साफर जो मुझे सही लगता है वो मैंने आपको पदा दिया बाकी किताबों में भी कुछ ऐसा ही लिखा हुआ है कि हाँ सबसे पहला खोजा जाने वाला virus आपका PMB ही होता है तो क्या कर सकते हैं जो लिखा है लिखा है वो आपकी चो पतना क् जाएगी चलिए बागे चलते हैं हाँ एक वर्ड और रगया है कि टोबैकों के साथ मोजैक वर्ड क्यों पढ़ा ठीक है मोजैक वर्ड का क्या रीजन है मोजैक से आप ऐसे समझिए चूकि जिस पैटर्न में या जिस क्रम में वहां पर दाग होते हैं वो मोजैक की आकरती की तरह होते हैं ठीके उसके जैसा एक structure बनाते हैं चुकि टोबैको के plant पे हो रहे थे मोजेक जैसी आकरती बना रहे थे और वाइरस थे तो इसी वज़े से टोबैको मोजेक वाइरस इसका नाम पड़ गया ठीक है मोजेक का सही meaning मतलब क्या समझाओ आपको ऐसे समझे सिंपल सी बात है कि क्या होता है कि पहले जहां जहां पर वाइरस रहता था वहां के पार्ट वह सूख जाते थे या कह सकते हलका पीला हो जाते हैं क्योंकि वहां के chlorophyll मर जाते थे फिर थोड़े से बगल वाला पार्ट हरा रहता था फिर उसके बगल में फिर से वह पार्ट पर वाइ वैसे समझेए, मैत की कॉपी आती थी पहले, अच्छा छोड़िए, चेस देखा है न आपने, चेस में एक काला एक सफेद, काला सफेद, काला सफेद नहीं है, वैसे ही इनकी पतियों पर वो सूखा हुआ पार्ट और फिर हरा, फिर सूखा हुआ पार्ट फिर हरा, फिर सूख इसी वज़ा से इसका नाम टोबैको मुझे एक वाइरस पड़ा ठीक है अब आपका बात क्लियर हो गई होगी अब चलिए इसकी चीजों को देख लेते हैं क्या होता है किस तरीके का वाइरस होता है क्या सेफ होता है वो समझे तो ये रही आपकी TMB की यानि कि टोबैको मुझ इसी फिगर का बड़ा रूप ठीक है बिग फॉर्म में आपको यहां पे दिखाये गया है या में ली आप यह जो भी कह लिए आपका जो तो बैको मुझे एक वाइरस है वो ऐसे समझे दो चीजों से मिलकर बना हुआ है क्या क्या वाइरस आपका वैसे में धो चीजों से मि एक तो आपका nucleic acid और दूसरा आपका protein से ठीक है nucleic acid का मतलब DNA या RNA और protein मतलब जो उसकी बाहरी layer होती है वो protein coat की होती है जिसे हम capsid के नाम से जानते हैं और वो जो capsid है वो बहुत सारे capsomere से मिलकर बना होता है तो उसी का जो detail form है इसी figure का detail form ये है जो बड़े में बनाया गया है इसे देखके जादा अच्छे से clear हो जाएगा ये समझ लीजिए ये जो beach से यहाँ से बाहर निकला है ये ही क्या है आपका single standard RNA ठीक है tobacco music virus के अंदर क्या present होता है genetic material में single standard RNA present होता है ये आपका helical form में है आप देख रहे हैं कैसे गोल गोल है अंदर से खोखला होता है इसी खोखले वाले part में ही आपका RNA यानिके single standard RNA आपका present होता है और आपका ये जो बाहरी layer है वो capsid कहलाती है और ये capsid कहलीजे या protein code कहलीजे और ये protein code या capsid आपकी किस से मिलकर बनी होती है capsomere से मिलकर बनी होती है तो बहुत सारी capsomere मिलके आपके protein code या आपके capsid का formation करता है उमीद करता हूँ पूरी बाते clear हो गए होगी अब बात करते हैं इसके shape की तो ये आपका 300 nanometer लंबा होता है और 18 nanometer आपका चोड़ा होता है चोड़ा मतलब उसकी एक टिकर से diameter ले लिजे इसके अलावा मैंने आपको बता दिया कि ये अंदर से खोखला होता है अब यही सब चीजे यहाँ पर लिखी गई है उनको एक बार पढ़ दे रहा हूँ अब ज़्यादा अच्छे समझ जाएंगे चलिए आए देख लिजे देखिए दर टोबैको मुझे एक वारस यानि कि TMV has a rod like appearance that is 300 nanometer long with a diameter of 18 nanometer simple सी बात है वह चीजे लिखिए वही चीज मने आपको बताई कि rod like saved में ये होता है एक rod की आकरती के जैसा होता है 300 nanometer आपका लंबा होता है 18 nanometer आपका चौड़ा होता है ये चीजे मने आपको बता दी है या इसका diameter 18 होता है ठीक है आपका किस से मिलकर बना होता है तो यह आपने लिख़ा है It is covered by a protein cell ठीक है तो यह जो वायरस होता है वो protein के cell से TMV होता है वो protein cell से cover होता है उसी को protein coat या capsid के नाम से जानते है ठीक है तो अगर पूछा जाए कि कैपसिट किसे मिलकर बना होता है तो प्रोटीन से मिलकर बना होता है ठीक है प्रोटीन कोड कह लिजे कैपसिट कह लिजे बातवाई हो गई इसके अलावा जो आपका वाइरस होता है उसके अंदर का जो जेनेटिक मैटीरियल होता है वो उसी कैपसिट के अंदर होता है यानि क जो genetic material होता है वो capsid से घिरा होता है या protein coat से घिरा होता है और यह जो capsid होती है वो बहुत सारी capsomere से मिलकर बनी होती है बहुत सारी capsomere सापस में मिलकर आपकी capsid का formation करती है ठीक है और इसी capsid के अंदर ही आपका क्या होता है genetic material होता है और यहाँ पे genetic material यानि कि TMB में genetic material का काम कौन करता है single standard RNA कौन करता है आपका single standard RNA ये बात clear रखिएगा मैंने आपको virus वाले topic में बताया था कि virus के अंदर दो चीज़ पाई जाती है एक आपका genetic material और दूसरा आपका protein code या कह लिज़े capsid तो genetic material में DNA या RNA होता है लेकिन बात हम यहाँ पे TMB की कर रहे हैं ना कि virus की तो tobacco mosaic virus में genetic material के रूप में single standard RNA प्रेजेंट होता है single standard RNA molecule प्रेजेंट होता है ये बात समझ लीज़े ये जो figure दिख रही है ये figure देखी रहे हैं आप खोखला होता है हेलिकल सेप में होता है और देखी रहे हैं किस तरीके से गोला गोला घुमा हुआ है बीच में जगह होती है और ये जो बीच में जगह होती है यहीं पे ही आपका single standard RNA प्रेजेंट होता है और यह RNA वाइरस के थोड़ा सा बाहर भी निकला रहता है जो कि आपको figure में देखने से साफ साफ clear हो जा रहा है ये पूरी चीजे है ये आपका capsomere है बहुत सारा capsomere मिलकर बना होता है ये सब चीजे लिखी है या capsid है जो भी कह लीजे ये एक कई 130 capsomere के molecule से मिलकर बना होता है आप उमीद करता हूँ चीजे समझ पा रहे हैं और उसके एक helical के structure में मतलब ऐसे समझ ये कई term में वो बना रहता है जो आपकी देखने में भी समझ में रहा है कि ये किस तरीके से helical form में है इसके एक चकर में एक helical के चकर में ये समझ ये एक गोला जब ये घूमता है उसमें 16.3 protein के particles होते हैं या आपके capsomere के particle होते हैं या capsomere के molecule होते हैं इसके तीन चकर में ये तो एक चकर की बात कर रहे हैं तो अगर बात की जाए तीन चकर की तो मोटी मोटा कह सकते हैं हैने से माल लिए देखिए बात समझीगा जब ये एक राउंड हुआ फिर दो राउंड फिर तीन राउंड ऐसे ही न मिलके पूरा बना होगा तो ये जिसका एक राउंड कंप्लीट हो रहा है उसमें 16.3 प्रोटीन के मॉलिक्यूल है तो तीन राउंड में देखा जाए तो मो का जो हर एक वाइरस में अलग-अलग ये संख्या हो सकती है टीमवी की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो टीमवी में जो प्रोटीन कोट होता है वो एक कई 130 केप्सोमीर से मिलकर बना होता है अब कोई डाउट नहीं होना चाहिए हमने बताया था कि ये 300 मीटर 300 नैनो मीटर आपका लॉंग होता है और 18 नैनो मीटर का डाइमीटर होता है यानि किसकी चोड़ाई होती है लेकिन जो खोखला वाला पार्ट है उसकी चोड़ाई किसी बात की जाए उस खोखले वाले पार्ट से ही वो जो खोखला कैविटी वाला पार्ट जहां से आपका सिंगल स्टें नैनोमीटर की होती है चार नैनोमीटर और आपको भी पताए कि ये पूरा पार्ट क्या होता है खोकला होता है बीच में space होता है cavity होती है जहाँ पिए आपका single standard RNA present होता है उमीद करता हूँ सारी बाते clear हो चुकी होंगी अब समझ यह जो ये capsomere होता है ठीक है अब तक तो हमने जाना कि जो कैपसीड होता है वो 133 कैपसो मियर से मिलकर बना होता है लेकिन अब बात की जाए आपके एक कैपसो मियर की तो एक आपका कैपसो मियर 158 अमीनो एसिड के मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है एक कैपसो मियर 158 अमीनो एसिट के मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है उमीद करता हूँ यह चीज भी समझ गया होंगे तो आपका कैपसीड एक कई सो तीस तू थाउजेंट वन हंडे थर्टी कैपसो मियर से मिलकर बना होता है और आपका एक कैपसो मियर वन हंडेड फिफ्टी एट अमीनो एसिड से मिलकर बना होता है हेलिकल फॉर्म में होता है यानि कि कुंडलित होता है आपको पता है यह कुंडली के फॉर्म में है यह आपको देखने से यह उपर से इमेज देखने में भी समझ में आ रही है चार मीटर की, चार नैनो मीटर की, माफ कीज़ेगा, उसके अंदर हॉलो कैविटी होती है, मतलब खोखली जगह होती है, जहां पे आपका RNA परजेंट होता है, यह पूरी टॉपिक आपकी यहां पर खतम हो गई, जैनेटिक मैटीरियल के रूप में, TMV के अंदर कौन परजें रहे हैं, यहां पे जैनेटिक मैटीरियल के रूप में, कौन परजेंट है, आपका सिंगल स्टेंडर्ड RNA परजेंट है, खतम, अब हम बात करेंगे, इसके सिंटम्स या कुछ अन्य चीजों की, Excuse me, मालिक, यह नहीं बताया कि यह जो सिंगल स्टेंडर्ड RNA है, वो किस से मिलकर बना होता है, सबका तो समझ में आता है, इसका क्यों नहीं बताया मालिक, बैल हो क्या बिलकुल टाइटर, यह तो सबको पता होता है कि जो genetic material होता है, वो nucleic acid, यानि कि nucleotide से मिलकर बना होता है, और यह भी nucleotide से मिलकर बना होता है, तो बात की जाए, single standard RNA कितने nucleotide से मिलकर बना होता है, तो यह 6400, यानि कि 6400 nucleotide से मिलकर बना होता है, तो इस चीज स्टेंडेड आरन्य बनता है और वो सिंगल स्टेंडेड आरन्य उसी खोखल स्थान में रहता है जो मैंने आपको बताया था या आप इस तरह के से भी कह सकते हैं कि सिंगल स्टेंडेड आरन्य आपके प्रोटीन कोट से घीरा हुआ होता है जो भी मन में आप कह लिजेगा बा सब चीजे होती है तो जब क्लोरोसिस होता है तो सिंपल सी बात है वहां की जो क्लोरोफिल होती है वो मर जाती है सही से क्लोरोफिल का फॉर्मेशन नहीं होता है अब जब क्लोरोफिल सही से नहीं बनेगा तो वही तो पत्ती को ग्रीन रखने में हेल्प करता है अब वही नही रहता है तो पतिया वहां की पीली पढ़ने लगती हैं सूखने लगती हैं यही सब चीजे होती हैं यही तुम आपको बता रहे थे इसकी वज़ा से पौधे की ग्रोथ में भी रुकावट होती है जब खास कर पतिया आपकी इंफेक्टेड हो जाएंगी तो पति उस हिसाब से खाना का formation नहीं करेगी और नहीं करेगी तो फिर मतलब धूप को absorb नहीं करेगी तो धंग से जो plant की growth है वो हो नहीं पाती है फूल बहुत कामाते हैं यही सब चीजे होती है आपको पताई है मैं लिख देंगे अस्थानी से पढ़ लीजेगा इसमें क्या बहुत नई चीज है ठीक है distorted मतलब होता है पतियां अपना shape नहीं लेपाती है खराब हो जाती है आपका curling मतलब जो मुर मुर नहीं जाती है atom पढ़ जाती है तो वो हो जाता है ठीक है डार्फिजम मतलब पतियां छोटी रह जाती है plant छोटा रहता था उसका growth नहीं होता है अब हम बात करते हैं इसके की और की किस तरीके से हम इससे बच सकते हैं अब हम लोग इतना disease के बारे में पढ़ चुके हैं कि उसके control method के बारे में तो हमको अंदाजा हो गया है कुछ कुछ चीज़त एकदम fix है कि जो हर में रहेगी जैसे कि जो भी field की स्वाइल है उसकी sanitization करना पहले उसको sanitize कर लिजे जो भी उसमें पहले से present आपके bacteria या virus है यहापे virus की बात चल लिए तो उनको टपका दीजे दूसरी चीज़ कि आपका certified seeds का यूज करिए यह ना कि आलतु फालतु जाउने बीज उठाया खोज दिया ना जो certified fees है जो infected नहीं है उस तरीके की बीज का आप यूज करिए तीसरी चीज़ आपकी resistant variety यूज करिए ऐसी variety यूज करिए जिन में रोग लगने का खतरा बहुत कम हो simple सी बात है उसके अलामा आसपास का जो घास फूस होता है उसको साप सफ़या कर दीजे वरना आप उस पे आके रह सकते हैं यही सब common सी चीज़े हैं और जो भी आप equipment इस खेत में यूज करें पहले उसको seratize कर लें उसको sterilization के बाद ही कहीं इसमें यूज करें वरना आपकी क्या है उस तरीके से भी आपका वाइरस आपके फील्ड में आपके खेत में आ सकता है यही सब common सी चीज़े आप इसे लिख सकते हैं आपको सब पता ही है आप लोग extra talented है तो उम्मीद करता हूँ चीज़ समझ में आ गए होगी आज की बस इतना ही वीडियो पसंद राएगी तो लाइक चीज़ सब्सक्राइब कर देगा बहुत पसंद राएगे तो कमेंट कर लिजेगा बेल आइकोन ओन नहीं किया तब तक बेल आइकोन ओन कर लिजे ठीक है टाटा बाय बाय कुछ प्यादा सा कमेंट कर लिजेगा